अरे वा, आज का मोसम तो देखो कितना जाधा बढ़िया है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, आज तो सैक्लिंग करने में बज़ा ही आजेगा, लेकिन एक मिनट ये फ्रैक्लिल और चॉप का बच्चा कहा चला गया, ओहो तो तुम दोनों यहाँ पर चुपे हुए हैं, तुम अरे यार स्पेस में काफी बड़े बड़े पत्थर होते हैं उन में से एक पत्थर हमारी लो सेंटोस में गिरने वाला है, अरे फिर तो हमारी धरती फट जाएगी, वो पुछ छोटा है, लेकिन भाई उससे तभाई काफी जादा होगी, उमीद करते हैं कि यार वो जहाँ अरे यार अभी तो तुझे सुन केंडर लग रहा है, अभी टीवी में तु ये वाली न्यूस सुन, तो लो सेंटोस वासी हो, अगर आपको चैन से सोना है तो लगातार जगते रहिए, क्योंकि कुछ घंटों में हमारे अर्थ पर बहुत बड़ा एस्टोई टकराने वाला ह जिसके वज़े से हमारे अर्थ में काफी भारी नुकसान होने वाला है तो मैं आप सबसे गुजारिस करूँगा जब तक हमारे सेंक्टिस यह नहीं पता लगा लेते कि एस्टरोइट कहां पर गिरने वाला है तब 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 आप सब लोग अपने घर पे रहेंगे तो आप सब लोग सो रक्सिद रहेंगे कितना बढ़िया अभी कास नहीं था अब दिखाता हूं मैं आपको कितना बढ़िया स्टर बाहरा सकता हूं यह देखो यह रहे मेरे दोस्त चैनलों के सामने स्टंट मारते हैं अरे आपरे बात नानी मुझे माफ करना अरे बेवकूफ शिंचैन जब तुम्हें स्टंट मारना नहीं आता तो क्यों करते हैं अभी सीक रहा हूं नानी अरे वह बात छोड़ो शिंचैन क्या तुमने आज की नीउस अरे नहीं शिंचैन यह बहुत इंपोर्टन बात है हमें शाम होने से पहले घर जाना होगा अरे हाँ उसका भी हम ध्यान रख लेंगे शाम होने से पहले पहले हम सब अपने घर चल जाएंगे अब तो ठीक है ना अरे वा आज तो सैक्लिंग करके मजा ही आ गया लेकिन एक मिनिट वो क्या है आका गुला अरे बापरे बाप वो तो कितना जादा बड़ा है अरे नहीं यह तो एस्ट्रोइड लग रहा है हमें एक काम करते हम जाके देख के आते कि एस्ट्रोइड दिखता कैसा है रेकिन य आके चेक करते हैं अरे बापरे बाप यह क्या है चमकदार वा यह तो दिखने में कितना जादा बढ़िया लग रहा है और यह एलियन बनते मुझे क्यों बहुत ज्यादा ताकतवर मैसूस हो रहा है इसके मतलब मेरे पास काफी सुपर पावर आ चुकिये चलो एक वारी हो ट्राइग किया जाए अरे बाप रे बाप इस सिद्धों में काफी लंबी जब ओते दिखी मैं तो उडवी सकता हूँ अरे यार यह वाला इलियन तो काफी ओसम है चलो यहाँ पर हम शेर करी जाए इस पूरी दुनिया की वाई यार लगता है आज का दिन तब मेरा बहुत बढ़िया गया है ओ एक मिनट सामने की तरफ कुछ गैंग वाले जा रहे है चलो उनको थोड़ा सा परिशान किया जाए अहो उन बाइक वालों को यहीं कहीं आसपास होना चाहिए था अहो चलो उन बाइक वालों को थोड़ा सा परिशान करते है उनको यहीं कहीं आना था वो देखो मेरे पीछे एक बाइक है उसकी बाइक मुझे काफी ज़दा पसंद आई लेकिन क्या वो तो पूरी गैंक के सा पर चला कोई बात नी मैं अच्छा खासा से खातूंगा है रुको मुझे तुम्हारी बाइक चाहिए अब ना मुराद कहीं के तु है कोल मेरी बाइक से दूर है ना क्या तुम्हें को बारना चाहते है लेकिन देखो मुझे इनकी गोईयों से कुछ भी असर नहीं पड़ रहा क्या बात है मैंने तो उसे एक की आग के गोले से बसम कर दिया चलो यह वाली बाइक को ट्राइ करते है दिखने में तो एक देख बड़ी ओ तिरीकी इस में पूरी आग लगने लगी चलो भाई यह बाइक लेकि यहां से निकलते है अरे यार यह वाला इलियन तो एक देख बाइन दिखने में तो इसके पास कोन कऊन से पावर है अच्छा तो एसे में अपने कफी जदा डुब्लिकेट निकार सकता हूँ चलो वो ट्राइ करते है यह वो तो कितना जदा बढ़िया होगा फिलाद तो यह कितना जादा तेज भी भागत रहा है और बाप रेवाब कितनी जादा लंबी जम यार इसे तो मैं अपने स्कूल को एक मिनिट में टाप कर जाओंगा अरे यार यह तो एक देम ओसम है लेकिन अपार यह अपने में स्टेप की जो कि इसके डूबलिकेट निकालना तो फिर यह आप सब कुछ करतेंगे वो जो गारी यार यह रहा उसे तुम्हें आसे पठक दो अरे हाँ बिलकुर सर आपके लिए सब कुछ कर सकते हम अरे यार यह चीज तो पहुँ ज़्यादा भडिया है अरे बाप रे बाप मुझे तो एक ही पंच में गारी को यहां सिर्फ वहां पठक ओ बाइस आप गारी तो दिखो हवा में उडगी अरे यह पाइक बाले को भी नहीं छोड़ ना इसे भी पठक दो अरे बाप रे बाप यह वाला तो कितना मस्त करेक्टर है इसमें तो मुझे अपने जैसे होड बनाने के वोग ही मिलते है अरे यार इस चीज का यूज मैं अ चलो मैं घर आ गया एक मिनटी आपर यह वाला इलियन क्या कुछ कर सकता है अरे यार ऐसे तो घर बड़ा अजीब सा लग रहा है लेकिन फ्रैक्लिन और चौप कहां चले गए उनको यहीं आसपास होना चाहिए था ओ वह देखो सामने के तरह फ्रैक्लिन और चौप चुपक प्रैक्लिन का बच्चा भी तक नहीं आया अरे हाँ फ्रैक्लिन मुझे लगता है वो यहाँ वाँ घुमने लग गया होगा जब वो घर आएगा तो तो मुसे मारना हाँ मैं भी सोच रहा हूँ से थोड़ा सबक सिखाय जाए अरे यार यह लोग तो मुझे मारने का प्लैन बना रहा है यार यहाँ से फटाफर से लिकलता हूँ कईए मुझे देखना ले ओहो मैं तो भूली गया था मैं अब को याम लड़का नहीं हूँ मैं सूपर ही रहू तो चलो फिर यहाँ पर चौप को परिशान किया जाए अले फ्रैक्लिन के बच्च से मैंने सिंचन को मार अरे एक मिनट यार यहिन की हालत तो कफी ज़दा खराब होगी है मैंने तो इसको बस्ती मस्ती में बारा था लेकिन मैं तो बूली गया मेरा हलका जावार उनके लिए कफी कतरनाग हो सकता है देखरो वह यहाँ पर फ्रैक्लिन की तो हालत और चौप की हालत कितनी ज़दा खराब होगी है अरे यार यहां पर मैंने क्या कर दिया अरे यार इने फटाफर्ट से ठीकन ना होगा और चलो तुम कम से कम ठीकता हुए अभे यार तू है कौन अरे मुझे तो लगता यह कोई गुस बैठिया है चलो इसको मारते है ओ दोस्त नहीं हूँ तुमारा दोस्त सिंचेन अबे तू कब से शिंचेन बन गया अरे हाँ इसकी स्मेल तो सिंचेन जैसी है लेकिन इसकी सकल किसी एलियन की तरह है और उको एक इने ओ भाई साम तू तो सही में शिंचेन है यार अबे लेकिन यह सब तुने क्या किया तुने कोई मैजिक मैजिक सीख है क्या अरे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन दिबाना मत भूलना चुकि ऐसी मज़िदार वीडियो आपको रोज देखने को मिलेगी अच्छा तो मिज़तों आप से अगली वीडियो में तब ते के लिए बाई बाई दोस्तों